प्रोग्राम्स के अंदर अपने प्रोग्राम्स के अंदर इन्वाल्व करती है यानि के सरकार देखे आपने आम जन तक कोई सर्विस पहुचाने के लिए कोई प्रोटक्ट पहुचाने के लिए जब अपने ही देश की किसी बड़ी कंपनी के साथ करार करती है तो वो दोनों के लिए बहुत बड़ी बात होती है, मतलब company के लिए भी और overall अगर आप देखे सरकार के लिए भी, यहाँ पर ऐसे ही कुछ होते वे दिखाई दिया है, इस news के अंदर जो मैं इस वीडियो के अंदर आपके सामने लेके आ रहा हूँ, जिसमें सरकार की e-governance arm, जिसको CSC कहा जाता है, उन्होंने Tata Power के साथ में एक बड़ा collaboration करने का announcement किया है, जिसके तहट वो हमारे rural sector के लोगों के लिए सस्ती और reliable power available कराएंगे, तो देखे क्या वो news है, वो सारी चीज़े मैं आपको एक article के तुरू दिखा रहा हूँ और इसी के हिसाब से आने वाले trading sessions के अंदर यहाँ पे क्या कुछ positioning बनती भी दिखाई दे सकती हाला कि यह news है 15 April 2020 की और उसके बाद एक अच्छा खासा move हम लोग Tata Power के अंदर देख चुके हैं, और मैं समझता हूँ कि यह जो low points आप यहाँ पर charts के उपर दिखा रहा है, यहाँ से अगर आप positions बनाते हैं by Tata Power के अंदर देखने को मिल सकते हैं, तो सबसे पहले देखें, मैं आपको दिखा रहा हूँ वो news, detail में उसके ऊपर चर्चा करेंगे, उसके बाद में हम लोग charts के ऊपर देखने की कोशिश करते हैं, कि कौन से वो levels होंगे, जहां तक हमें इसका target दिखाई दे रहा है, तो Live Cata Power to set up 10,000 solar microgrids in rural areas, 10,000 microgrids, solar microgrids को यहां पर establish किया जाएगा, CAC के दुआरा Tata Power की मदद से, CAC क्या होता है, देखें, common service center होते हैं, सरकार की e-governance services को पहुचाने के लिए, उनके लोगों तक पहुचाने के लिए, एक common service center बनाये जाते हैं, जिससे हर तरह की service सरकारी सेवा का, हमाँ पर basically lab मिल सके, आम लोगों को, तो यहां पर देखें, partnership का announcement किया गया है, जिसके अंदर 3.7 lakh CSCs involved रहेंगी, और 10,000 solar power grid को establish किया जाएगा, जिसके थुरू देखें, agriculture sector में भी, और इसके बाद domestic sector में भी, और छोटे मोटे जो उद्योग होते हैं, villages के अंदर, rural areas के उनको power supply दी जाएगी, यह basically इसका common minimum plan की तरह से आप समझ सकते हैं, कि इसका जो base है, वो यह है, देखें, आपर आगे क्या लिखा है, CSC, E-Governance Services India Managing Director Dinesh Tiagi said that the collaboration with Amplify the Government's ongoing campaign to provide clean and sustainable energy to household and businesses in rural areas, तो यह motive है इस चीज़ का कि household and businesses को clean and sustainable energy provide कराई जाए, अब देखें, यह सीधे-सीधे क्या कुछ impact कर रही है, कि this will help rural customers move away from burning relatively expensive fuels, such as kerosene and can provide basic energy services and meet economic needs, kerosene oil का अभी भी इस्तमाल होता है as a fuel, और जो बहुत जादा expensive है, वहाँ से shift करने के लिए, वहाँ से उनको solar energy पर shift करने के लिए बहुत जादा मददगार साबित होगा, इसके ब देखें, यहाँ पर under the partnership over 3.75 lakh CSE will be provided in supplying solar water pumps to farmers and help in setting up microgrids in residential commercial establishment in rural areas, solar pumps यहाँ पर establish करने का plan है 3.75 lakh CSEs के दुआरा, जहाँ पर देखें, इस basically solar power grid का use किया जाएगा, तो इजो twin side में partnership हुई है, टाटा पार की and CSE की, यहाँ पर employment generation की भी बात निकल के आ रही है कि approximately 20,000 jobs निकल के हैंगे, क्योंकि एक पंचायत में से, एक village पंचायत में से, दो लोगों को चुना जाएगा, जो इस काम के अंदर involved रहेंगे, और दूसरा जो important चीज़ है कि company को भी, यहाँ से कहीं न कहीं business मिलने की पूरी-पूरी उमीद है, जिससे वो जादा से जादा expand कर पाएंगे, तो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि इस तरीके से इतने सारे developments हो रहे हैं भी, नैसको के साथ तोड़ी सा में, उन्होंने जो latest development किया था, वहाँ पे भी देखिए, 12 million से जादा इनके customers हो गए हैं, अब Tata Power के, इस तरीके से अपनी penetration को ये rural sector क के अंदर भी भड़ा रहे हैं, जिससे इनका business भी overall बढ़ता रहे, और एक sustainable business ये लोग कर पाएं, तो Tata Power, देखिए, मैं हमेशा आप से यही चीज़ कहता हूँ कि power sector एक ऐसा sector रहा है हिंदुस्तान में, जो बहुत जादा घाटे का business करता आया है, और इसलिए देखिए, अ इनका जो management है, बीते कुछ महीनों के अंदर हमने देखा, बहुत बड़े developments हमें देखने को मिले हैं, in fact, एक साल का अगर इसकी trajectory देखें, Tata Power के, तो तकरीबन 200% का इजाफा इसके share price में हो चुका है, मैं में आप देखिए, 27 रुपे का ये stock हुआ गरता था, जो अब इसके अगर 52 भी खाई देखेंगे, recent में जो इसने लगाए है, March 15, March के असपास, वो 115 रुपे के हैं, तो यहां से काफी अच्छा movement और यहां पर आ चुका है, उसके बाद देखें, यह गिरावट जरूर हुई, consolidate भी हुआ, लेकिन यहां पर आप वापस से समलतावा दिखाई दे में इसके अंदर एक और नियूस थी कि इन्होंने, Malaysian जो इनके पार्टनर थे, उनके साथ में एक डील होनी थी, approximately 2 billion dollars की, उसको वहापर terminate कर दिया था, उसको cancel कर दिया था, उसकी वज़े से यहां पर काफी भारी गिरावट हमें देखने को मिली थी, लेकिन देखें, वो यह base वाकी में काम्याब हो जाता है, यानि कि इसको यह नीचे की तरफ अब नहीं breach करता, तो फिर आपको यहां से अब नहीं तेजी देखने को मिल सकती है, और previous जो 52 week high है, उसको यह break करने में काम्याब हो सकता है, तो मेरे साथ से जो current positions हैं, यह बहुत अच्छी positions है, short term के अगर आप trade लेना चाहें, तो 96 रुपीज जो भी current market price है, वहां से भी सके अदर bind position बना सकते हैं, अगर आप short term trader है, तो आपको stop loss लगाना है, approximately 90 रुपीज के आसपास का, जो previous 12 of April case के low points थे, और आपको target जो रखना है, वो रखना है, immediate basis पर वो रहेगा लगबग 106 रुपे क आसपास, और अगर आप long term का देख रहे हैं, तो long term के अंदर देखे, मेरा मानना ये है, कि तकरीबन 120 रुपे तक के target टाटा पार के अंदर आपको देखने को मिल सकते हैं, कुछ ही trading sessions के दौरान, अगर market में कोई नई conditions ऐसी नहीं आती है, coronavirus को लेके, कि market महाँ पर देखे, बड़ा decline दिखा दे, हाला कि cases हर दिन बढ़ रहे हैं, और इस वक्त 2,60,000 से जादा cases पिछले 24 गंटे में दर्च किये गए, तो market में घवराट होना लाजमी है, गिरावट होना भी लाजमी है, लेकिन देखे, ये कहीं ना कहीं एक peak जरूर बनेगा, आज नहीं बनेगा, त कभी न कभी स्टॉक भी समलतव आपको जरूर नजर आएगा, तो इस तरीके से देखे, टाटा पावर को आप अपने पोर्टफोलियो में एड कर सकते हैं, सजेशन मेरा यही रहेगा कि लॉंग टर्म का परस्पेक्टिव रखिए, तभी आपको ज्यादा प्रॉफिट होन करने के चांसे स्टाटाप पार के अंदर मिलते वे दिखाई देंगे, तो इस वीडियो में फिलाल इतना ही, यह वीडियो कर आपको अच्छे लाग रहा है, तो प्लीज लाइक और शेयर जरू कीजएगा, और अभी तक आपने ट्रेंड लें स्टॉक को नहीं सब्सक्राइ